नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Web Samachar. bihar में सियासी सरगर्मी काफी तेज है। एनडीए और महागठबंधन आमने सामने है, लगातार आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं। आपको याद होगा ललन सिंह की जो मटन पार्टी पर बीजेपी ने सवाल उठाए थे और ये कहा था कि मटन पार्टी में शहर के कुत्ते गायब हो गए। इसके साथ ही ये दावा ठोक दिया, ये आरोप लगाया कि जो जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह हैं उनके मटन पुलाव की पार्टी में जमकर शराब परोसा गया। और उसके बाद जेडीयू की तरफ से यह सवाल पूछा गया कि बीजेपी के नेता सबूत पेश करें, और अब ऐसा कुछ हुआ कि बीजेपी को घेरने का मौका मिल गया और कह दिया कि लीजिए ये सबूत है कि कैसे आपकी पार्टी के नेता जो हैं वो शराब पीते हैं। बता दें कि जेडीयू के एक विधायक हैं, उनके बेटे को कल यानी बीते रात को पुलिस ने टांग लिया और टांगने की वजह अब आप समझ गए होंगे। टांगने की वजह यह रही कि वो शराब के नशे में टल्ली थे और जो खगड़िया जिला है उसका बेलदौर इलाका है, वहां के जीरो माइल स्थित पेट्रोल पंप है, वहीं पर 18 से 20 की संख्या में कुछ लड़के जो इकट्ठे थे। पुलिस को शक हुआ, उत्पाद अधीक्षक ने जब वहां की और ब्रेथ एनालाइजर, आप जानते होंगे जिसे कि ये चेक किया जाता है कि कोई शराब पिया है तो अल्कोहल कितने मात्रा में बॉडी में है, तो जो खगड़िया बेलदौर के विधायक है पन्ना लाल सिंह, उनके बेटे विवेक सिंह जो है वो शराब के नशे में पकड़े गए। उनको जो है जांच के लिए फिर आगे भेजा गया मेडिकल रिपोर्ट के लिए। तो अब कहीं ना कहीं बीजेपी एक बार फिर से हमलावर हो गई। बीते दिन जो है खगड़िया के बेलदौर विधायक पन्नालाल सिंह के बेटे विवेक सिंह 18 लड़कों के साथ शराब के नशे में पकड़े गए। इसके अलावा बता दें कि कुछ दिनों पहले ही जेडीयू के प्रदेश सचिव जो हैं संजय चौहान, वो भी शराब के नशे में गिरफ्तार हुए थे, उनको जेल भेजा गया था। हालांकि पार्टी ने कार्रवाई करते हुए उनको छह साल के लिए पार्टी से निष्कासित कर दिया। लेकिन अब बीजेपी वाले ये सवाल पूछ रहे हैं कि जेडीयू वाले कह रहे थे कि सबूत दीजिए, तो लीजिए ये सबूत रहा कि कैसे आपके पार्टी के नेता जो है वो शराब पीकर टल्ली रहते हैं और nitish kumar से लगातार सवाल पूछ रहे हैं कि आपने शराबबंदी के नाम पर हजारों गरीब मजलूमों, दलितों, पिछड़ों को जेल में बंद कर रखा है, आखिर आप उनको जेल से छोड़ते क्यों नहीं। और जो जेडीयू के प्रदेश सचिव हैं संजय चौहान, उनको तीन हजार रुपए के बेल बॉन्ड पर छोड़ दिया गया, इसको लेकर भी सवाल उठाया गया और यह सवाल वाजिब है। इस वक्त भी हजारों लोग शराबबंदी के नाम पर bihar के अलग-अलग जेलों में बंद हैं, लेकिन जब जेडीयू का नेता शराब के नशे में गिरफ्तार होता है तो भले ही जब बड़ा इश्यू बनता है, बड़ी खबरें बनती हैं, तो उनको पार्टी से निकाल दिया जाए, लेकिन अमीर लोग पैसा देकर के बॉन्ड भरकर छोड़, छूट जाते हैं, लेकिन जो गरीब लोग हैं वो जेल में रहने को मजबूर होते हैं। और जीतन राम मांझी जो nitish kumar के समर्थक हैं, nitish kumar की हर एक इशू पर प्रशंसा करते रहते हैं, लेकिन कहते हैं कि शराबबंदी के नाम पर सबसे ज्यादा गलत जो है वो गलितों के साथ, गरीबों के साथ हो रहा है, दलितों के साथ हो रहा है। तो जेडीयू की परेशानी बढ़ गई है। बीजेपी ने सबूत दे दिया और कहा कि अब हिम्मत है तो जेडीयू के नेताओं का ब्लड टेस्ट किया जाए। अधिकतर नेता जो है वो शराब के नशे में चूर रहते हैं। तो एक तरफ खगड़िया से जेडीयू विधायक बेलदौर के पन्नालाल सिंह के बेटे विवेक सिंह की कल गिरफ्तारी हुई, इसके पहले जो है जेडीयू के प्रदेश सचिव जो है संजय चौहान, वो भी शराब के नशे में टल्ली पाए गए थे। हालांकि उनको छह साल के लिए पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। आपको क्या लगता है nitish kumar की शराबबंदी को लेकर क्या कुछ सोचते हैं? अपनी राय जरूर दीजिएगा। देखते रहें Web Samachar. बहुत बहुत धन्यवाद।